हेलो स्टूडेंट, मैं डॉक्टर रमेश कुमार Tamboli, सहायक प्राध्यापक प्राणीशास्त्र, किरोड़ीमल शासकीय कला एवं विज्ञान महाविद्यालय रायगढ़। आज हम B.Sc पार्ट वन ZOOLOGY के paper second unit one chapter four Amphioxus के Circulatory System का अध्ययन करने जा रहे हैं। आइए हम सबसे पहले Amphioxus के Circulatory System की महत्वपूर्ण विशेषताओं को देखते हैं। Amphioxus का Circulatory System ये क्लोज्ड टाइप होता है, अर्थात आर्टरीज और वेन की शाखाओं के बीच में किसी तरह का स्पेस, साइनस या लेक्यूना नहीं होता है और इसलिए इस तरह के Circulatory System को क्लोज्ड टाइप Circulatory System कहा जाता है। Amphioxus में उसके ब्लड में रेस्पिरेटरी पिगमेंट अनुपस्थित होते हैं। रेस्पिरेटरी पिगमेंट जिन्हें हम दूसरे जंतुओं में हीमोग्लोबिन, हीमोसाइनिन इत्यादि के नाम से जानते हैं, जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को ट्रांसपोर्ट करने का कार्य करते हैं। लेकिन Amphioxus के ब्लड में ऐसे रेस्पिरेटरी पिगमेंट का अभाव होता है। Amphioxus का जो ब्लड है यह ट्रांसपोर्ट मीडियम के रूप में काम करता है, लेकिन यह ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा अन्य सभी आवश्यक चीज़ों का परिवहन करता है और ट्रांसपोर्ट मीडियम के रूप में कार्य करता है। Amphioxus के Circulatory System में वेल डिफाइंड हार्ट अनुपस्थित होता है। ऐसी स्थिति में जो वेंट्रल एओर्टा है यह ब्लड को पंप करने का काम करती है। ब्लड वेसल्स की जो दीवारें होती हैं वो ब्लड को पंप करने के उद्देश्य से संकुचनशील होती हैं। इनमें कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रक्रिया एकांतर क्रम से जारी रहती है, जिससे ब्लड को निर्धारित दबाव के साथ, प्रेशर के साथ सर्कुलेट करने में मदद मिलती है।
शरीर के पिछले भाग पर जो वेंट्रल एओर्टा है, यह वेंट्रल एओर्टा सब इंटेस्टिनल वेन के रूप में बदल जाती है। और ये जो वेंट्रल एओर्टा है, जब सब इंटेस्टिनल वेन के रूप में बदलती है, तब यह शरीर के पिछले भागों से ब्लड को एकत्रित करने का काम करती है। तो जिस तरह से शरीर के अगले भाग पर वेंट्रल एओर्टा होती है, उसी तरह शरीर के पिछले भाग पर सब इंटेस्टिनल वेन होती है। फेरिंग्स के डॉर्सल साइड पर एक जोड़ी डॉर्सल एओर्टा होती है, जिसे लेटरल डॉर्सल एओर्टा कहा जाता है। और ये लेटरल डॉर्सल एओर्टा जब फेरिंग्स से पीछे की ओर, शरीर के पीछे की ओर गुजरती है, ऐसी स्थिति में ये दोनों शाखाएँ जिन्हें हम लेटरल डॉर्सल एओर्टा कहते हैं, ये आपस में मिलकर के एक सिंगल मीडियन डॉर्सल एओर्टा बनाती हैं। और यह सिंगल मीडियन डॉर्सल एओर्टा जब Amphioxus के कॉडल रीजन में या पूंछ के हिस्से में प्रवेश करती हैं, तब ये कॉडल आर्टरी कहलाती हैं। हिपेटिक पोर्टल सिस्टम जो वर्टिब्रेट्स की प्रमुख विशेषता होती है, यह पहली बार Amphioxus में स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। वेंट्रल एओर्टा में रक्त का जो प्रवाह है, फ्लो है, वो शरीर के आगे की दिशा पर होता है, जबकि डॉर्सल एओर्टा में रक्त का प्रवाह शरीर के अगले भाग से पिछले भाग या पोस्टीरियर दिशा पर होता है। प्लेक्सस, जहां पर आर्टरीज और वेन्स की महीनतम शाखाएं एक दूसरे के संपर्क में आकर के प्लेक्सस का निर्माण करती हैं, Amphioxus में भी इनके इंटेस्टाइन में, जिन्हें हम मिडगट कहते हैं, यहाँ पर इंटेस्टिनल प्लेक्सस उपस्थित होता है। इसी तरह से इनके मिडगट डायवर्टिकुलम, जिसे डाइजेस्टिव ग्लैंड कह सकते हैं, उनमें भी प्लेक्सस उपस्थित होता है। इसके साथ ही साथ एफरेंट और इफरेंट ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं। वेंट्रल एओर्टा से रक्त को लेकर फेरिंग्स में जाने वाली जो वेसल्स होती हैं, उन्हें हम एफरेंट वेसल्स कहते हैं और फेरिंग्स से उस ब्लड को एकत्रित करके लेटरल डॉर्सल एओर्टा में छोड़ने वाली ब्लड वेसल्स को इफरेंट ब्लड वेसल कहते हैं।
एंडोथेलियल लेयर की हम बात करते हैं तो केवल जो डॉर्सल ब्लड वेसल है इसकी अंदरूनी सतह पर एंडोथेलियल की लाइनिंग पाई जाती है। इसके अतिरिक्त ये अन्य सभी प्रकार की वेसल्स में अनुपस्थित होती हैं। Component of circulatory system. Amphioxus का Circulatory System ये कई भागों से मिलकर के बना हुआ होता है। ये भाग क्रमशः इस तरह से हैं। पहला साइनस वेनोसस, दूसरा वेंट्रल एओर्टा, तीसरा डॉर्सल एओर्टा, चौथा सब इंटेस्टिनल वेन, पांचवा पोर्टल सिस्टम, छठवां कार्डिनल वेन और सातवां पेराइटल वेन्स हैं। इस चित्र में इन सभी कंपोनेंट को प्रदर्शित किया गया है। ये साइनस वेनोसस यहाँ पर मौजूद है। ये हिस्सा साइनस वेनोसस का है। दूसरा वेंट्रल एओर्टा, साइनस वेनोसस से निकलने वाली यह जो मोटी सी एओर्टा दिखाई दे रही है ये वेंट्रल एओर्टा है। फेरिंग्स के डॉर्सल साइड पर एक जोड़ी ये लेटरल डॉर्सल एओर्टा दिखाई दे रही हैं। चौथा सब इंटेस्टिनल वेन, Amphioxus के शरीर के पिछले भाग से आती हुई यह जो वेन है ये कहलाती है सब intestinal vein. Portal system, ये इसका मिडगट डाइवर्टिकुलम या डाइजेस्टिव ग्लैंड है। इसी डाइजेस्टिव ग्लैंड में जो वेन है ये परस्पर मिलकर के पोर्टल सिस्टम बनाती हैं। तो ये सब इंटेस्टिनल वेन इस मिडगट डाइवर्टिकुलम के सरफेस से बाहर ही बाहर गुजरती है और ये आगे चल कर के साइनस वेनोसस में खुलती है। ये सारा का सारा जो तंत्र है, सिस्टम है, यह पोर्टल सिस्टम कहलाता है। कार्डिनल वेन, इसके शरीर के आगे से और पीछे से एक एक जोड़ी कार्डिनल वेन उपस्थित होती हैं, जिन्हें क्रमशः एंटीरियर कार्डिनल और पोस्टीरियर कार्डिनल वेन कहा जाता है। इनके माध्यम से क्रमशः शरीर के अगले एवं पिछले भाग से रक्त को एकत्रित किया जाता है। सातवां है पेराइटल वेन। यहाँ पर हम इंटेस्टाइन के ऊपर ये अलग से वेन देख रहे हैं जो शरीर के पिछले हिस्से से आकर के साइनस वेनोसस में खुल रही है। यह पेराइटल वेन कहलाती है। आइए हम विस्तार से इन वेन्स की उपस्थिति को देखें। इस चित्र में सारे आर्टरीज, वेन्स और Circulatory System के अन्य कंपोनेंट्स को विस्तार से दर्शाया गया है। एक पिक्टोरियल डायग्राम के रूप में इसे ज़्यादा स्पष्ट करने के उद्देश्य से ये डायग्राम आपके सामने प्रस्तुत है। इस डायग्राम में Circulatory System के सभी कंपोनेंट स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। यहाँ पर आप देखिए, ये पहली रचना ये साइनस वेनोसस के रूप में है, दूसरा वेंट्रल एओर्टा ये यहाँ पर दिखाई दे रही है, तीसरा डॉर्सल एओर्टा ये है लेटरल डॉर्सल एओर्टा यहाँ पर दिखाई दे रही है, चौथी है कार्डिनल वेन, ये कार्डिनल वेन जो एंटीरियर है यहाँ दिखाई दे रही है और पोस्टीरियर कार्डिनल वेन यहाँ पर प्रदर्शित हो रही है। पांचवा कंपोनेंट जो है वो है सब इंटेस्टिनल वेन, ये यहाँ दिखाई दे रही है। छठवां पेराइटल वेन इस जगह पर दिखाई दे रही है और सातवां है हिपैटिक पोर्टल सिस्टम, ये हिपैटिक पोर्टल सिस्टम ये यहाँ पर निर्मित हुआ दिखाई देता है। तो सारे कंपोनेंट्स को स्पष्टता के साथ इस डायग्राम के माध्यम से प्रदर्शित किया गया है। आइए अब हम इन कंपोनेंट्स का सिलसिलेवार विस्तार से अध्ययन करते हैं। सबसे पहले हम देखें साइनस वेनोसस के बारे में। इस चित्र में आप देखिए, इसमें परिवहन तंत्र में केवल साइनस वेनोसस को हम यहाँ पर प्रदर्शित कर रहे हैं। तो ये एक छोटा सा सेकुलर या बैग जैसी रचना दिखाई दे रही है जो इनके ओइसोफेगस के नीचे और मिडगट डायवर्टिकुलम के ठीक पहले स्थित होती है। यह छोटा सा जो सैक या थैलीनुमा रचना है यही साइनस वेनोसस कहलाती है। इस साइनस वेनोसस में शरीर के अग्र और पश्च भाग से वेन्स के माध्यम से रक्त को लाया जाता है और ये वेन क्रमशः हैं कॉमन कार्डिनल, जिसको हम डक्टस क्यूराई कहते हैं, ये वाली वेन है, दूसरी पेराइटल वेन और तीसरी है हिपेटिक वेन। साइनस वेनोसस में इन्हीं तीन वेन के माध्यम से शरीर के विभिन्न भागों से जो रक्त है वो एकत्रित किया जाता है। साइनस वेनोसस में आया हुआ जो रक्त है या एकत्रित किया हुआ जो रक्त है वो वेंट्रल एओर्टा में सामने की दिशा पर भेज दिया जाता है। दूसरे कंपोनेंट के रूप में हम वेंट्रल एओर्टा को देखते हैं। तो वेंट्रल एओर्टा यहाँ पर इसको हमने नीले रंग से प्रदर्शित किया हुआ है। साइनस वेनोसस के अग्रभाग से एक मोटी दीवार युक्त अत्यधिक संकुचनशील वेंट्रल एओर्टा निकलती है, जो फेरिंग्स के वेंट्रल सतह पर स्थित एंडोस्टाइल के नीचे पूरी लंबाई पर स्थित होती है। यह वेंट्रल एओर्टा कई जोड़ी लेटरल ब्रांच निकालती है और ये लेटरल ब्रांच निकल करके फेरिंग्स के राइट और लेफ्ट साइड पर दोनों ओर प्राइमरी गिल बार में प्रवेश करती हैं। तो जब ये प्राइमरी गिल बार में प्रवेश करती हैं तो इन शाखाओं को एफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी कहा जाता है। तो ये नीले रंग की जो शाखाएँ दिख रही हैं ये एफरेंट ब्रैंकियल आर्टरीज हैं। प्रत्येक एफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी के आधार पर आप देख रहे हैं कि एक फूली हुई रचना दिखाई दे रही है और इस रचना को बल्बिलस कहा जाता है। बल्बिलस भी संकुचनशील होते हैं तथा रक्त को पंप करने में सहायक होते हैं। प्राइमरी गिल बार से सिनेप्टिकुला के माध्यम से सेकेंडरी गिल बार को रक्त पहुंचाया जाता है। प्राइमरी और सेकेंडरी गिल बार का रक्त अपने साइड के इफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी, जिसे हमने लाल रंग से यहाँ दर्शाया हुआ है, इफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी के द्वारा एकत्रित किया जाता है और एकत्रित करने के बाद उसे फेरिंग्स के डॉर्सल साइड पर, डॉर्सल दीवार पर स्थित अपने साइड के लेटरल डॉर्सल एओर्टा में पहुंचा दिया जाता है। तो ये है इसका लेटरल डॉर्सल एओर्टा। प्रत्येक इफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी और लेटरल डॉर्सल एओर्टा में खुलने से पहले एक कैपिलरी का नेटवर्क यहाँ पर देखने को मिलता है। यह जो कैपिलरी नेटवर्क है इसे ग्लोमेरुलर साइनस कहा जाता है। एफरेंट और इफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी से गुजरता हुआ रक्त ऑक्सीजन युक्त जलधारा के संपर्क में रहता है, किंतु रक्त द्वारा ऑक्सीजन सोखने का कोई प्रमाण उपलब्ध नहीं है, क्योंकि रक्त में रेस्पिरेटरी पिगमेंट का अभाव होता है, रेस्पिरेटरी पिगमेंट अनुपस्थित होते हैं। आइए अब हम देखें डॉर्सल एओर्टा के बारे में। डॉर्सल एओर्टा यहाँ पर इसको नामांकित किया गया है। ये डॉर्सल एओर्टा है जो डॉर्सल साइड पर, फेरिंग्स के डॉर्सल साइड पर एक जोड़ी है, ये लेटरल डॉर्सल एओर्टा के रूप में है तथा ओइसोफेगस के बाद दोनों शाखाएँ परस्पर मिलकर के एक हो जाती हैं, इन्हें मीडियन डॉर्सल एओर्टा कहा जाता है और अंत में ये पीछे जाकर के कॉडल रीजन में कॉडल आर्टरी के रूप में बदल जाती हैं और पूंछ वाले हिस्से को रक्त सप्लाई करती हैं। तो फेरिंग्स के पीछे डॉर्सल साइड पर पूरी लंबाई में दो लेटरल डॉर्सल एओर्टा होती हैं।
जो इपीफेरेंजियल ग्रूव के पार्श्व भाग में स्थित होती हैं। फेरिंग्स के पीछे दोनों लेटरल डॉर्सल एओर्टा आपस में मिलकर के एक मीडियन डॉर्सल एओर्टा बनाती हैं। यह मीडियन डॉर्सल एओर्टा नोटोकार्ड के नीचे और इंटेस्टाइन के मध्य से होते हुए कॉडल रीजन में प्रवेश करती है और तब यह कॉडल आर्टरी कहलाती है और कॉडल आर्टरी के रूप में यह कॉडल रीजन में समाप्त हो जाती है। फेरिंग्स के डॉर्सल साइड पर पूरी लंबाई में स्थित दो लेटरल डॉर्सल एओर्टा शरीर के अग्रभाग में, ये शरीर के आगे का हिस्सा है, अग्रभाग में आगे की ओर बढ़कर रोस्ट्रम में पहुँचते हुए एक जोड़ी कैरोटिड आर्टरी का निर्माण करते हैं। तो फेरिंग्स के अगले हिस्से पर यह lateral dorsal aorta carotid artery कहलाती है, जो रोस्ट्रम में पहुंच करके समाप्त हो जाती है और यह स्नाउट रीजन, ओरल हुड जैसे क्षेत्रों को रक्त प्रदान करती है। डॉर्सल एओर्टा फेरिंग्स से इफरेंट ब्रैंकियल आर्टरीज के द्वारा रक्त एकत्रित करने का कार्य करती है। वहीं इंटेस्टाइन भाग को यह रक्त प्रदान करने का काम करती है। इंटेस्टाइन की दीवारों में यह आर्टरी इंटेस्टिनल प्लेक्सस का निर्माण करती है। तो ये हम देख रहे हैं कि मीडियन डॉर्सल एओर्टा से आर्टरी निकलकर इंटेस्टिनल आर्टरी निकलकर इंटेस्टाइन में जा रही है, जहां वह अनेक सूक्ष्म शाखाओं में विभाजित होकर के इंटेस्टिनल प्लेक्सस का निर्माण कर रही है। चौथा कंपोनेंट है सब इंटेस्टिनल वेन। आइए इस चित्र में हम देखें, ये है sub intestinal vein. Sub intestinal vein intestine के नीचे स्थित होती है। यह कॉडल रीजन से या पूंछ के भाग से कॉडल वेन के द्वारा और इंटेस्टाइन के इंटेस्टिनल प्लेक्सस से अनेक इंटेस्टिनल वेन के माध्यम से, ये इंटेस्टिनल वेन है और ये इंटेस्टिनल प्लेक्सस है, तो अनेक इंटेस्टिनल वेन के द्वारा रक्त को एकत्रित करती हैं और एकत्रित करने के बाद ये सब इंटेस्टिनल वेन आगे बढ़ करके हिपेटोपेनक्रियास के सरफेस से गुजरती है और ऐसी दशा में इस सब इंटेस्टिनल वेन को कहा जाता है हिपेटिक पोर्टल वेन। तो ये हिपेटिक पोर्टल वेन है जो सब इंटेस्टिनल वेन का ही आगे बढ़ता हुआ नया स्वरूप है। पांचवें कंपोनेंट के रूप में पोर्टल सिस्टम। यह जो हिपेटिक पोर्टल वेन है यह मिडगट डाइवर्टिकुलम के सतह पर बाहर की ओर से एक चक्कर लगाती है, इसको घेरे हुए होती है तथा यह आगे चल करके, आगे चल करके हिपेटिक वेन के रूप में स्वतंत्र हो जाती है और यह भी हिपेटिक वेन साइनस वेनोसस में खुलती है। यहाँ ध्यान देना आवश्यक है कि जो हिपेटिक पोर्टल वेन है और डॉर्सल साइड पर जो हिपेटिक वेन है, इनसे परस्पर शाखाएँ निकल करके ये मिडगट डायवर्टिकुलम के अंदर प्रवेश करती हैं और यहाँ भी प्लेक्सस का निर्माण करती हैं। तो ये जो रचना है, यह रचना कहलाती है पोर्टल सिस्टम, जो वर्टिब्रेट्स में पहली बार Amphioxus में विकसित होता हुआ दिखाई देता है। छठवें कंपोनेंट के रूप में कार्डिनल वेन। यहाँ हम देखते हैं कि एक जोड़ी एंटीरियर तथा एक जोड़ी पोस्टीरियर कार्डिनल वेन Amphioxus में पाई जाती है। सामने की सतह पर ये ग्रीन कलर से एक जोड़ी एंटीरियर कार्डिनल वेन दिखाई दे रही है। उसी तरह से पीछे की ओर से आती हुई ये एक जोड़ी पोस्टीरियर कार्डिनल वेन दिखाई दे रही है। शरीर के अग्रभाग से एंटीरियर कार्डिनल वेन तथा शरीर के पिछले भाग से पोस्टीरियर कार्डिनल वेन रक्त को एकत्रित करने का काम करती है। एकत्रित किया हुआ जो रक्त है, यह रक्त सीधे-सीधे साइनस वेनोसस को भेज दिया जाता है। यहाँ पर यह भी देखें कि जो एंटीरियर कार्डिनल वेन है वो शरीर के लेटरल साइड पर स्थित होती है तथा यह शरीर के अग्र भाग से रक्त को पेयर्ड सेगमेंटल वेसल्स के द्वारा एकत्रित करती है, जबकि पोस्टीरियर कार्डिनल वेन जो शरीर के पिछले भाग से रक्त एकत्रित करती है, पीछे की ओर से posterior cardinal vein caudal vein से जुड़ी हुई होती है। एंटीरियर और पोस्टीरियर कार्डिनल वेन परस्पर मिलकर के कॉमन कार्डिनल का निर्माण करती हैं और इसी कॉमन कार्डिनल को डक्टस क्यूराई भी कहा जाता है और यह डक्टस क्यूराई है जो साइनस वेनोसस में आकर के खुलती है। इस तरह हम देख रहे हैं कि साइनस वेनोसस में डक्टस क्यूराई, हिपेटिक वेन और पेराइटल वेन तीनों आकर के खुल रही हैं। सातवां कंपोनेंट है पेराइटल वेन। आइए जंतु के शरीर के पिछले भाग की ओर हम देखें तो इंटेस्टाइन के ऊपर की सतह पर एक जोड़ी पेराइटल वेन होती है। यह parietal vein dorsal body wall से रक्त एकत्रित करके साइनस वेनोसस में पहुंचाती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि साइनस वेनोसस में शरीर के अग्रभाग से, शरीर के पश्च भाग से और मिडगट डायवर्टिकुलम से रक्त क्रमशः डक्टस क्यूवराई या कॉमन कार्डिनल, पेराइटल वेन तथा हिपेटिक वेन के द्वारा पहुंचाया जाता है। तो सभी भागों से रक्त का आगमन जो होगा वह इन्हीं तीन वेन के द्वारा होगा जिसे साइनस वेनोसस में छोड़ा जाता है। तो ये कंपोनेंट हुए Amphioxus के Circulatory System के। आइए अब हम देखें कोर्स ऑफ सर्कुलेशन कि शरीर के अंदर रक्त का जो प्रवाह होता है वह कैसे होता है एवं उसका मार्ग किस दिशा पर होता है। तो यहाँ हम अपनी बात शुरू करते हैं साइनस वेनोसस से। तो साइनस वेनोसस ये एक बैग की तरह रचना होती है जिसमें रक्त तीन वेन्स के द्वारा आता है। पहली जो वेन है यह कहलाती है डक्टस क्यूवराई, हम यहाँ चित्र पे देख रहे हैं ये डक्टस क्यूवराई। दूसरी जो इनके मिडगट डायवर्टिकुलम से आती है या हिपेटिक डायवर्टिकुलम से आती है, ये हिपेटिक वेन कहलाती है। और तीसरी पेराइटल वेन जो शरीर के पिछले भाग से रक्त एकत्रित करके साइनस वेनोसस में डालती है। तो साइनस वेनोसस में इन्हीं तीन प्रमुख वेन्स के द्वारा रक्त पहुंचाया जाता है। साइनस वेनोसस में आया हुआ जो रक्त है वह वेंट्रल एओर्टा के द्वारा आगे की ओर भेजा जाता है और वेंट्रल एओर्टा से विभिन्न शाखाओं के द्वारा, जिसे हम एफरेंट ब्रैंकियल वेसल या एफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी कहते हैं, उसके माध्यम से रक्त को गिल में पहुंचाया जाता है। गिल से अब वह रक्त इफरेंट ब्रैंकियल वेसल या इफरेंट ब्रैंकियल आर्टरी के द्वारा एकत्रित किया जाता है और एकत्रित करने के बाद उसे अपने साइड के लेटरल डॉर्सल एओर्टा में पहुंचाया जाता है। लेटरल डॉर्सल एओर्टा ये फेरिंग्स के डॉर्सल साइड पर होती हैं, ये संख्या में एक जोड़ी होती हैं। लेटरल डॉर्सल एओर्टा में पहुंचाया हुआ जो रक्त है या लेटरल डॉर्सल एओर्टा के द्वारा एकत्रित किया हुआ जो रक्त है वह Amphioxus के शरीर के पिछले भाग की ओर मीडियन डॉर्सल एओर्टा में पहुंचाया जाता है। मीडियन डॉर्सल एओर्टा अब इस रक्त को वितरित करने का कार्य करती है। वितरण के बाद वितरण के बाद शरीर के अगले भाग से जो रक्त होता है ये कार्डिनल वेन के द्वारा और शरीर के पिछले भाग से भी पोस्टीरियर कार्डिनल वेन के द्वारा रक्त एकत्रित किया जाता है। तो रक्त का एकत्रीकरण कार्डिनल वेन्स के द्वारा होता है और हमने देखा कि एंटीरियर और पोस्टीरियर कार्डिनल वेन परस्पर मिलकर के कॉमन कार्डिनल बनाती हैं, जिसे हम कहते हैं डक्टस क्यूराई, और यह डक्टस क्यूराई साइनस वेनोसस में रक्त को छोड़ देता है।
वहीं दूसरी ओर जो मीडियन डॉर्सल एओर्टा है, यह कॉडल आर्टरी के रूप में कॉडल रीजन को ब्लड सप्लाई करती है और कॉडल रीजन को सप्लाई किया हुआ ब्लड कॉडल वेन के द्वारा सब इंटेस्टिनल वेन में पहुंचाया जाता है। ध्यान रखेंगे कि सब इंटेस्टिनल वेन न केवल कॉडल वेन से रक्त को एकत्रित करती है, बल्कि इंटेस्टाइन में इंटेस्टिनल आर्टरी के द्वारा जो ब्लड पहुंचाया जाता है वह ब्लड इंटेस्टिनल प्लेक्सस से होते हुए भी सब इंटेस्टिनल वेन में एकत्रित किया जाता है। तो इस तरह से ये जो सब इंटेस्टिनल वेन है ये इंटेस्टाइन से तथा ये कॉडल वेन के द्वारा रक्त को एकत्रित करती है। सब इंटेस्टिनल वेन में एकत्रित किया हुआ रक्त अब ये मिडगट डाइवर्टिकुलम में उसकी सतह पर प्रवेश करता है और यह हिपेटिक पोर्टल वेन बनाता है। यह hepatic portal vein hepatic vein के रूप में मिडगट डाइवर्टिकुलम की सतह से बाहर निकलकर स्वतंत्र होती है और यह रक्त को साइनस वेनोसस में छोड़ती है। मिडगट के अलावा हम यह भी देख रहे हैं कि जो मीडियन डॉर्सल वेन है यह शरीर के पिछले भाग से पेराइटल वेन के माध्यम से रक्त को एकत्रित करती है। तो मीडियन डॉर्सल एओर्टा के द्वारा जो रक्त पीछे की ओर शरीर के पिछले भागों को वितरित किया जाता है वह रक्त पेराइटल वेन के द्वारा एकत्रित किया जाता है। तदुपरांत पेराइटल वेन उस एकत्रित किए हुए रक्त को साइनस वेनोसस में छोड़ती है। तो कुल मिलाकर हम ये देखें कि साइनस वेनोसस में रक्त के आने के तीन रास्ते हैं, तीन मार्ग हैं। पहला डक्टस क्यूराई, दूसरा हिपेटिक वेन और तीसरा है पेराइटल वेन। जबकि साइनस वेनोसस में आए हुए रक्त को भेजने के लिए केवल एक ही बड़ी एओर्टा है जो संकुचनशील और संकुचनशील होती है, जो केवल फेरिंग्स रीजन पर ही स्थित होती है, उसके वेंट्रल साइड पर स्थित होती है, यह कहलाती है वेंट्रल एओर्टा। तो तीन वेन के द्वारा रक्त को एकत्रित करके साइनस वेनोसस में लाया जाना तथा केवल एक संकुचनशील वेंट्रल एओर्टा के द्वारा शरीर के गिल्स रीजन के माध्यम से रक्त को आगे के सर्कुलेशन में भेजा जाना, यह Amphioxus के Circulatory System की महत्वपूर्ण विशेषता होती है। आइए अब हम कुछ Circulatory System की महत्वपूर्ण बिंदुओं को ध्यान से समझते हैं। इसे हम समरी के रूप में लेते हैं। पहले हम देखते हैं साइनस वेनोसस के बारे में। तो साइनस वेनोसस यह एक बैग जैसी रचना है जो रक्त को कलेक्ट करने का काम करती है और इसमें ब्लड का जो कलेक्शन होता है वो तीन वेन के द्वारा होता है, जिन्हें क्रमशः हम डक्टस क्यूवराई, पेराइटल वेन और हिपेटिक वेन कहते हैं। दूसरा है वेंट्रल एओर्टा। तो वेंट्रल एओर्टा यह साइनस वेनोसस के अगले भाग से निकलती है और निकलने वाली यह अकेले आर्टरी है जो आगे चल करके फेरिंग्स के मिड वेंट्रल साइड पर स्थित होती है, जहां से रक्त को क्रमशः एफरेंट ब्रेंकियल आर्टरी के द्वारा गिल में भेजा जाता है। तीसरा है डॉर्सल एओर्टा। डॉर्सल एओर्टा ये गिल बार से रक्त को इफरेंट ब्रेंकियल आर्टरी के द्वारा कलेक्ट करके डॉर्सल एओर्टा पे लाया जाता है। तो डॉर्सल एओर्टा रक्त को एकत्रित करने का काम करती है गिल के हिस्से से। दोनों जो लेटरल डॉर्सल एओर्टा है ये शरीर के पिछले भाग की ओर मिलकर के एक हो जाती हैं, ये मीडियन डॉर्सल एओर्टा कहलाती हैं और मीडियन डॉर्सल एओर्टा रक्त को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करती है और रक्त का डिस्ट्रीब्यूशन ये शरीर के पिछले भागों को करती हैं। आइए अब हम देखें सब इंटेस्टिनल वेन के द्वारे बारे में। अभी तक जो भी हमने देखा ये डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में देखा, ventral aorta, dorsal aorta, collection के बारे में हम देख रहे हैं। सब इंटेस्टिनल वेन यह टेल रीजन से आरंभ होकर के रक्त को एकत्रित करते हुए इंटेस्टाइन के नीचे की सतह पर आती है तथा यह इंटेस्टाइन से भी इंटेस्टिनल वेन की महीन शाखाओं के माध्यम से रक्त को एकत्रित करती है। पांचवा है hepatic portal system. Sub intestinal vein जब इंटेस्टिनल हिस्से को छोड़कर शरीर के आगे की दिशा पर बढ़ती है तब यह हिपेटिक पोर्टल वेन बनाती है और यह hepatic portal vein midgut diverticulum के सरफेस पर स्थित होती है। कार्डिनल वेन के बारे में हम देखें कि शरीर के वेंट्रोलेटरल रीजन पर कार्डिनल वेन उपस्थित होती है और ये कार्डिनल वेन क्रमशः एंटीरियर और पोस्टीरियर कार्डिनल वेन के रूप में स्थित होती है, जो क्रमशः शरीर के एंटीरियर और पोस्टीरियर पार्ट से ब्लड को एकत्रित करने का काम करती है। लास्ट है पेराइटल वेन। इनमें एक जोड़ी पेराइटल वेन होती है जो शरीर के पिछले भाग से साथ ही साथ ये बॉडी वॉल से रक्त को एकत्रित करके साइनस वेनोसस पर छोड़ती है। ये समरी के संदर्भ में हुआ।
इससे संबंधित प्रश्न जो परीक्षाओं पे पूछे जाते हैं वो इस तरह से हैं। Write the salient feature of circulatory system of Amphioxus. Amphioxus के Circulatory System की विशेषताओं को समझाइए। दूसरा, draw well labelled diagram of circulatory system of Amphioxus. Amphioxus के Circulatory System का नामांकित चित्र बनाइए। तीसरा, explain the course of circulation in Amphioxus. Amphioxus में रक्त के प्रवाह को समझाइए। और चौथा प्रश्न है, describe the circulatory system of Amphioxus, अर्थात Amphioxus के रक्त परिवहन तंत्र की विस्तार से वर्णन कीजिए। धन्यवाद।